हमने कल चरागाह की के लिए मैनेजमेंट के लिए अच्छे चरागाह के क्या लक्षण होते हैं और चरागाह के लिए कौन कौन सी फ़सलें सूटेबल होती है और चरागाह की प्रबंध क्रियाओं के बारे में स्टडी किया था। आज हम चरागाह और ट्री लीव्स जो पेड़ों की पत्तियाँ होती है, वो फोडर में कैसे काम में आती है, उनका स्टडी करेंगे। तो चरागाह को उन्नत करने वाली प्रक्रियाएँ, चरागाह को कैसे रिचमेंट किया जाए, कैसे चरागाह को उन्नत किया जाए, उसमें कौन कौन सी प्रक्रियाएँ होती है। जैसे जैसे इसमें दिखाया गया, पहले खाद व उर्वरक मिलाना। यदि भूमि में खनिज तत्वों की कमी होगी और पोषक तत्व उपलब्ध नहीं हो पाएँगे तो चरागाह में घास की पैदावार और पौष्टिकता मिट्टी में उपस्थित तत्व और खनिज की मात्रा पर निर्भर करती है। अतः घास की अच्छी पैदावार और पौष्टिकता बनाए रखने के लिए उसमें खाद या उर्वरक का होना लाभदायक है। और मिट्टी की दशा और उर्वरक को ध्यान में रखते हुए उर्वरकों की मात्रा करके, गुड़ाई करके उर्वरक दिया जाना चाहिए चरागाह में। सिंचाई की व्यवस्था, पीने की पानी गोवंश को होनी चाहिए। साथ साथ घास की वृद्धि को बनाए रखने के लिए विशेष तौर से गर्मियों में सिंचाई का होना आवश्यक है और उर्वरक देने के बाद तो सिंचाई करना आवश्यक ही होता है। और घास की फ़सलों को चरागाह में जैसे मोनोकोटलीडन्स, एक दलीय डाइकोटलीडन्स, एक दलीय दो दलीय को मिश्रित करके बोया जाए, जिससे कि कम उर्वरक की ज़रूरत पड़ेगी और प्रोटीन की उपलब्धि भी बनी रहेगी। और मिट्टी से तत्वों का उचित उपयोग और इरोजन से बचाव और फ़सलों की उचित वृद्धि भी संभव हो सकेगी। चरागाह की मिट्टी को जुताई करके घास और खरपतवार तथा परजीवियों को का विनाश किया जाए। समय अनुसार खरपतवार को निकालना तथा जहरीले पौधों का निराकरण। चरागाह को जलाकर घास को खत्म करके अधिक पैदा परजीवियों को विनाश किया जा सकता है। चरागाह पशु चराई के प्रबंध। आदर्श चारा प्रबंध के उद्देश्य में उस चराई का क्या प्रबंध होना चाहिए? चरागाह की देखभाल ऐसी हो कि उसमें अधिकतम घास उत्पादन हो। चराए जाने वाले जानवरों को चरागाह में अधिकतम पोषण तत्व प्राप्त हो और भूमि की उर्वरा शक्ति भी बनी रहे और विभिन्न प्रकार की चरने की प्रणालियों का वर्णन नीचे दिया जा रहा है। चरागाह में जो चराने की विभिन्न प्रणालियाँ हैं कौन कौन सी है, वो इस में स्टडी क्या करेंगे। पहला है नियंत्रित लगातार चराई। इसमें पशुओं की संख्या और उनकी दहन का नाम वहन योग्यता के अनुसार होती है। चराई लगातार इसमें की जाती है, लेकिन जैसे ही कोई स्वादिष्ट किस्म की घास न्यूनतम हो जाती है, चराई बंद कर दी जाती है। तो ये हुई नियंत्रित रेगुलेटेड चराई। दूसरी अस्थगित चराई। ये प्रणाली उन चरागाहों के लिए उपयोगी है जिनमें बहुवार्षिक घासें मुख्य हो, जिसमें कि पेरिनियल घासें होती है। इसके अंतर्गत चरा के कुछ भाग में देर से चराई जाती है ताकि घासों के बीज परिपक्व होकर तैयार हो जा हो सके और बहुवार्षिक घासों को शक्ति संचय करने और आने वाले वर्षों में झड़े बीजों से नए पौधे तैयार करने का मौका प्राप्त होता है। चरागाह को तीन हिस्सों में विभाजित कर दिया जाता है। एक भाग जो बीज के लिए छोड़ दिया जाता है, अन्य दो भाग बारी बारी से चराए जाते हैं। तो ये होती है स्थगित चराई। दूसरा है चक्रवत चराई। इसमें चरागाह को तार के घेरे द्वारा कई इकाइयों में विभाजित कर देते हैं और बारी बारी से कुछ अंतर पर चराते हैं। इससे चराई समान रूप से होती है, पर पशुओं को अपरिपक्व अच्छे किस्म का पौष्टिक चारा प्राप्त होता है। इसके साथ ही चरागाह में पौधे की वृद्धि विकास के लिए पर्याप्त समय भी प्राप्त हो जाता है। फोर्थ है चक्रवत अस्थगित चराई। जब बीज बनाना उचित हो, जैसे कि वर्षीय घासों और कम सघन घासों में जब इस प्रणाली को अपनाया, अपनाना लाभकर होता है। संपूर्ण चरागाह को तार के घेरों से तीन समान भागों में विभाजित कर दिया जाता है। प्रत्येक भाग को चराई मौसम के कुछ तिहाई काल तक लगातार चराया जाता है और शेष दो तिहाई समय में उसे बीजों के परिपक्व होने के लिए सुरक्षित रखा जाता है। जिस समय तक पशु तीसरे भाग को चरने लगता है, उस समय तक बीज एक एक कर झड़ गए होते हैं। जब तक ये प्रथम द्वितीय भाग को फिर से चरने जाते हैं, तब तक उनके बीज पककर झड़ गए होते हैं और इसी प्रकार तीसरे वर्ष तीसरे भाग में चराई प्रारंभ करनी जाती है। अब है कि वृक्ष से चारा उत्पादन। भेड़ और बकरियाँ अपने आहार हेतु मुख्यतः चराई भेड़ों की, पेड़ों की पत्तियाँ निर्भर होती है, किंतु वर्तमान समय में चरागाह के अभाव के कारण इनके पोषक तत्वों की आपूर्ति हेतु अतिरिक्त आहार की आवश्यकता होती है। विशेष रूप से शारीरिक वृद्धि प्राप्त कर रहे मेमनों, बकरी के मेमनों और का नाम जैसे गाभिन मादा में व गर्भावस्था के अंत में दो महीनों में प्रजनन हेतु काम आने वाले नर पशुओं में दूध देने वाले पशुओं को अतिरिक्त आहार की अतिरिक्त अति आवश्यकता होती है। अतः आहार पूरक आहार कहलाता है। पूरक आहार हेतु उपलब्धता के अनुसार विभिन्न आहार उपयोग में लिए जा सकते हैं। मौसम के अनुसार उपलब्ध चारे, संरक्षित हरे चारे, पेड़ों की पत्तियाँ व फलियाँ, पेड़ों की सूखी पत्तियाँ जैसे पाला व लूंग।
अनाज आदि को मिलाकर तैयार किया गया आहार। पेड़ों की पत्तियाँ, पीपल की पत्तियाँ, पीपल के पेड़ पूरे भारतवर्ष में पाए जाते हैं। कौन कौन से पेड़ों हैं जिनकी पत्तियाँ इनको जानवरों को, भेड़ बकरी और गाय भैंस को खिलाने के काम में लेते हैं। उनमें मुख्य रूप से पीपल की पत्तियाँ। ये पीपल पूरे भारतवर्ष में पाए जाते हैं और ये वर्ष भर हरा रहता है। भेड़ बकरियों में शारीरिक भार बढ़ाने के लिए बहुत उपयोगी सिद्ध हुआ। इसमें फिफ्टी फाइव तक पाच्य प्रोटीन, डाइजेस्टिव प्रोटीन, अन्य चारों चारों के मुकाबले इसमें DCP, digestible crude fibre, crude protein का प्रतिशत अधिक होता है। अकाल के समय इसे देकर भेड़ बकरियों को जीवित रखा सकता है। दूसरा है बांस की पत्तियाँ। भारत में कई स्थानों पर बांस के पेड़ पाए जाते हैं और 90 से 150 टन बांस की पत्तियाँ एक हेक्टेयर से प्राप्त हो सकती है। इनमें प्रोटीन अधिक मात्रा में पाया जाता है। पौधों को छोटी अवस्था में पशुओं को आसानी से खिलाया जा सकता है। नेक्स्ट है नीम की पत्तियाँ। नीम की पत्तियाँ जैसे कि इसमें टेबल में दिख, दिखाया गया, नीम की पत्तियाँ ये पूरे भारतवर्ष में पाया जाता है और ये पूरे वर्ष हरा रहता है। इसकी पत्तियाँ बहुत अधिक मात्रा में मिल सकती है। जानवर के द्वारा कड़ा होने की वजह से कम पसंद किया जाता है। अकाल के समय भैंस को चार से छः किलोग्राम तक खा सकती है। इसमें छः से बीस प्रतिशत तक पाच्य प्रोटीन होता है। चारे के रूप में काम में नहीं लिया जाता। नेक्स्ट है बेर की पत्तियाँ। ये अधिकतर झाड़ियों में प्राप्त होता है जो भेड़ और बकरी का भोजन है। अधिकतर शुष्क क्षेत्रों में पाए जाते हैं जो उपयोगी चारा है। बेरों की पत्तियाँ पीपल और पापड़ की पत्तियों की अपेक्षा अधिक पौष्टिक होती है। बेर की पत्तियों में एटीन पॉइंट सिक्स परसेंट तक प्रोटीन पाया जाता है। नेक्स्ट होता है अरडू की पत्तियाँ। भारतवर्ष में इसकी दो प्रजातियाँ पाई जाती है। एक खोखले तने वाला पेड़, एक पूर्ण परिपक्व पेड़ से छः से सात क्विंटल तक पत्तियाँ साल भर में दो बार प्राप्त होती है। इसमें पाच्य प्रोटीन की मात्रा तेरह प्रतिशत तक पाई जाती है। नेक्स्ट है खेजड़ी की पत्तियाँ। वन चरागाह कृषि भूमि में खेजड़ी को अपना विशेष महत्व है। चरागाह चराने में खेजड़ी का राजस्थान में विशेष महत्व है। ये रेगिस्तान में सूखे अकाल के समय वहाँ के लोगों, पशुओं, जीव जंतुओं, भूमि और जलवायु का पोषण करता है। इसका कारण इसके जड़ों के द्वारा भूमि में से काफ़ी गहराई से पानी को सोख लेने की क्षमता होना। ये पौधा वायुमंडल की नमी को भी ग्रहण कर लेता है। खेजड़ी का पत्ते भाग काम में आता है। इसकी जड़ें तने जलाने और इमारती लकड़ी के रूप में काम में आती है।
और पत्तियाँ, टहनियाँ चारे के रूप में काम में ली जाती है। फूल और फली दवाई में इसका फल पशुओं के पशुओं के लिए कटी हुई झाड़ियाँ खेत में बाड़ लगाने में काम में आती है। खेजड़ी का पेड़ बोई गई फ़सल पर कोई प्रतिकूल प्रभाव न डालने के कारण चारागाह व कृषि के लिए बहुत ही उपयुक्त है। खेजड़ी के पेड़ की विशेषता है कि इसका खेजड़ी के पेड़ के नीचे फ़सल भी अच्छी होती है, फ़सलों पर कोई प्रतिकूल प्रभाव नहीं होता। कृषि व वन चरागाह के लिए इसके 50 से 100 वृक्ष प्रति हेक्टेयर लगाए जा सकते हैं। वन चरागाह के अंतर्गत इसके साथ रेगिस्तान में हाथी व अंजन घास व दलहनी चारे भी लगाए जा सकते हैं। खेजड़ी को वृक्ष की इतनी महत्ता है कि इसका पूरा उपयोग नहीं किया जा रहा। इसका मुख्य कारण पौधे का प्रारंभिक वृद्धि धीमी होना और इसके अधिकतर पौधे प्रारंभिक अवस्था में ही नष्ट हो जाते हैं। इस खेजड़ी का पौधा पाँच से आठ साल में कटाई के लायक हो जाता है। ये पंद्रह से बीस साल में पूरा पेड़ बन जाता है। एक बड़े वृक्ष से लगभग यानी फोर्टी, चालीस किलो सूखी पत्तियाँ प्राप्त होती है, जिससे कि सभी पशु बड़े चाव से खाते हैं। एक किसान सूखे के समय और चारे की कमी के दिनों में इन पशुओं को चारा उपलब्ध कराकर उसको मरने से बचा सकता है। अब इस टेबुलर फॉर्म में वृक्षों की पत्तियों में उपस्थित आहार घटक कौन कौन से वृक्ष जो कि जानवरों को गाय, भैंस, भेड़, बकरी को खिलाने काम में आते हैं, वो पेड़ हैं बबूल, जिसको हम बोलते हैं अकाशिया अरेबिका। और इसमें क्रूड फाइबर्स और crude protein, nitrogen free extract, S, D C P and T D N. तो इसमें क्रूड प्रोटीन 150 पंद्रह परसेंट और कुमट है ना, हल्दू, नेक्स्ट अरडू, इसमें crude fibre, crude protein 19.9, गोंजा, सिरस, नीम, अजाडिरेक्टा इंडिका, इसमें क्रूड प्रोटीन चौदह पॉइंट पाँच और D C P eight point three और T D N fifty three percent. इसी तरह जैसे बरगद, फाइकस मिलोन मिलोन मिलोनसिस और पीपल फाइकस रिलोजियोसा, तो इसमें क्रूड प्रोटीन सेवन पॉइंट सेवन और इलेवन पॉइंट नाइन। गूलर फाइकस ग्लोमेरेटा, अंजन हरदुआ का बिन्नाटा, सुबाबुल मलबेरी खेजड़ी प्रोस्पोरस साइनेरिया, इसमें क्रूड प्रोटीन चौदह percent, crude fibre seventeen point eight और इसमें T D N forty eight point seven. इसी तरह प्रोस्पेरस जूलीफ्लोरा, इसमें क्रूड प्रोटीन इक्कीस पॉइंट चार, क्रूड फाइबर बीस पॉइंट आठ और इसमें T D N forty seven percent. इस प्रकार ये जो टेबल में दिखाए गए अंजन घास, सोबाबोल, गूलर इत्यादि, ये वृक्ष की अकाल की अवस्थित स्थिति में पशुओं को खिलाने में काम में आते हैं। Thank you.